है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। तो साथियों, आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, जो टीचिंग एग्जाम की स्पेशली तैयारी कर रहे हैं यूपी में, उनके लिए बहुत अच्छी खबर निकल के आ रही है कि यूपी में प्राथमिक शिक्षक भर्ती आने वाली है। मतलब आने वाली है, इसका मतलब ये नहीं कि अभी आ जाएगी, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी शिक्षक भर्ती आने वाली है। और कितने पदों पर शिक्षक भर्ती होने वाली है, आपको लगभग सरकार ये बता रही है कि इक्यावन हज़ार शिक्षक पदों पर शिक्षक भर्ती की हलचल देखने को मिल रही है। ठीक है, पीएनपी जो ऑफिस होता है उससे ये खबर मिल रही है। दूसरा, इसका नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है? तो साथियों, एक बार मैंने पहले भी कहा था कि इसका नोटिफिकेशन तो UPTET के बाद ही आएगा। अब 2022 में तो नोटिफिकेशन आने का नहीं है, लेकिन नोटिफिकेशन आएगा तुम्हारा अप्रैल, मई या मार्च तक, मार्च अप्रैल मई तक आपका नोटिफिकेशन हंड्रेड वन परसेंट आ जाएगा और आपकी दिसंबर तक की परीक्षा भी बिल्कुल निश्चित तौर पे हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि 2024 का इलेक्शन है, मैं कई बार बता चुका हूँ आपको, 2024 के इलेक्शन के चक्कर में मिशन मोड में केंद्र सरकार भी भर्तियां दे रही है 10 लाख। ठीक है, इसी प्रकार से हर जगह भर्तियां चल रही हैं और यूपी में तो सुनसान पड़ा हुआ है, भर्तियों को कोई अता पता ही नहीं है। भर्ती होती है कोर्ट में अटक जाती है, उसका कोई लेन देन नहीं है। लेकिन इसी चक्कर में सबसे ज़्यादा थूथू हो रही है इसकी राज्य सरकार की, तो इसी के चक्कर में ये भर्ती बड़ी भर्ती देने वाली है। आपको मालूम होगा कि सरकार जब चुनाव में उतरी थी तो उस टाइम पर इसने वादा किया था कि हम सत्रह हज़ार भर्तियाँ देंगे, किसमें, शिक्षक भर्ती वाली। लेकिन उसके बाद ये भूली गई कि हमने ये कुछ कहा भी था। तो इसी चक्कर में बच्चों का विरोध देखने को मिल रहा है। और एक रजत शर्मा थे, उनका बार बार मतलब उनकी जो कैंपेनिंग करते हैं इसके विरुद्ध में कि भाई भर्तियां दो भर्तियां दो, उनके ऊपर भी सरकार ने एलिगेशन लगा दिया है, उनके ऊपर एक कार्रवाई कर रखी है। ठीक है, इसी के चक्कर में कि ये बदनाम कर रहा है ये व्यक्ति, ये कोई प्रशिक्षु नहीं है, इस प्रकार से। ठीक है, वो केस आपसे मतलब नहीं है उस चीज़ का। आप देखो, समझने की कोशिश करते हैं कि UPTET से पहले SUPER TET हो जाएगा, साथियों कभी नहीं होगा। सबसे पहले सरकार की प्राथमिकता में रहेगा UPTET। UPTET कराएगी सबसे पहले, UPTET के बाद ये क्या देगी, SUPER TET करवाएगी। UPTET एक बार होना है हंड्रेड परसेंट। अगर जिस किसी साथी, जिस किसी अभ्यर्थी का UPTET या ctet नहीं है तो ctet के फॉर्म तो अभी चल रहे हैं, ठीक है, फिलहाल में, तो वो ctet डाल दे, ctet का फॉर्म भर दे, ctet परीक्षा पास कर ले। और जो इसकी नहीं हो पा रही है, अभी हुई नहीं है, जिसने एडमिशन लिए नहीं लिया है, तो वो जो आपको मालूम है कि इस बार से एक नियम कर दिया है कि जिसने एडमिशन लिया है वो भी ctet UPTET दे सकता है। तो जो साथी, लेकिन वो SUPER TET नहीं दे सकता, सीधी बात ही है। लेकिन जो साथी ctet दे लें, ctet में ना हो पाए तो UPTET अवश्य दें। ठीक है, तो UP SUPER TET से पहले UPTET होगा, उससे बाद में ही तुम्हारी SUPER TET की भर्ती या परीक्षा होगी, उससे पहले भर्ती नहीं होगी। क्लियर कट बात बता रहा हूँ आपको मैं। और ये मार्च अप्रैल मई तक मैंने बताया, उस टाइम तक आपका नोटिफिकेशन हंड्रेड एंड वन परसेंट देखने को मिल जाएगा आपको। ठीक है, तो आप तैयारी शुरू कर दो, क्योंकि पाँच छः महीने हैं, पाँच छः महीने में तैयारी हो पाएगी आपकी। सही है सर साथियों। आप देखो एक चीज़ और, जो बीएड है और बीटीसी का विवाद है, आपको चल मालूम है, जो बीएड हाई कोर्ट में भी चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में भी चल रहा है, तब तक ये विवाद भी निपट लेगा और आपको ये मालूम पड़ जाएगी कि बीएड रहेगा प्राथमिक शिक्षक भर्ती में या बाहर हो जाएगा। तो एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, 2024 का इलेक्शन है और पहले जब इलेक्शन था 2019 का, 2019 का, उससे पहले ये प्रशिक्षु को डाला गया था। तो आप ये समझ लो कि बीएड बाहर नहीं हो रहा है, किसी भी कीमत पे नहीं होगा बीएड बाहर प्राथमिक शिक्षक भर्ती से। ये मैं 99% बता रहा हूँ, 1% हो सकता है कि बाहर हो जाए, लेकिन 99% चांस यही है कि बीएड एप्लीकेबल रहेगा प्राथमिक शिक्षक भर्ती में। ठीक है साथियों, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, चाहे बीएड हो चाहे बीटीसी हो, दोनों ही लोगों को अब तैयारी में जुट जाना चाहिए। अब सबसे पहले UPTET होगा। UPTET कॉमन सब्जेक्ट होते हैं, आपको मालूम है। UPTET की जो सब्जेक्ट होते हैं वो SUPER TET में भी आते हैं। कुछ सब्जेक्ट जो तुम्हारे करंट अफेयर वगैरह वो बढ़ जाती है, तो उसको देखते चलना है। ठीक है साथियों, तो आप अपनी तैयारी को शुरू कर दीजिए, अपनी तैयारी को धारदार बनाइए, जिससे आप एक सीट पा सको। बहुत दिनों बाद तो भर्ती आ रही है, 2018 के बाद तो भर्ती देखने को मिली नहीं, उनहत्तर हज़ार भर्ती हुई, अड़सठ हज़ार पाँच सौ हुई, उसके बाद कोई भर्ती नहीं हुई। और जो दो भर्तियां हुई थी साथियों, वो भर्ती, भर्ती फ्रेश भर्ती नहीं थी। आपको मालूम है जो सेवा शिक्षा मित्र हैं उनका समायोजन रद्द किया गया था, उसके अकॉर्डिंग भर्ती निकली थी सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर, अदरवाइज वो भी भर्ती नहीं होती किसी कीमत पे। ठीक है साथियों, तो ये भर्ती बहुत दिनों बाद आ रही है, आपके पास बहुत अच्छा चांस है, लेकिन अभी 4-5 महीने आपके पास ऑलरेडी हैं, आप अच्छी तैयारी कर सकते हो, अच्छा दे सकते हो तैयारी में, और आप एक सीट निश्चित पा सकते हो। जो साथी सिर्फ और सिर्फ इस शिक्षक भर्ती के लिए ही मतलब तैयारी कर रहे हैं, वो ज़रूर अब तैयारी अच्छे से शुरू कर दें, मॉक टेस्ट लगाना शुरू करें अभी से, मतलब ऐसा नहीं कि रोज़ाना लगाएं, हफ्ते में एक लगाएं। ठीक है, तो साथियों अब अपनी तैयारी को धारदार देना शुरू करो, धारदार बनाओ, जिससे आप एक शिक्षक अब इस अगली साल में आप शिक्षक बन सको और एक सीट आप अवश्य प्राप्त कर सको। ठीक है साथियों, इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगता है तो साथियों शेयर कर दिया करो, लाइक करा करो वीडियो को, और साथियों तक आप अगर पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। ठीक है साथियों, धन्यवाद।